हाई कोट ने मुख्यमंत्री सिवरासिंग चौहान के ओंदा स्पोट निलंबन के आदेश को खारिच कर दिया है इतना ही नहीं इस एक्षन के लिए राजिसरकार को नोटिस भी दिया है सीयम ने दस दिन पहले चिंदवाडा के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्त अधिकारी जीसी चौरसिया को मंच से ही निलंबित करने के आदेश दिये थे निलंबन आदेश को चौरसिया ने हाई कोट में चुनोती दी थी कोट ने सस्पिंसन पर रोक लगाते हुए इस्टे ओरडर दिया है यह तूसरी बार है जब चौरसिया को हाई कोट से रहत मिली है इससे पहले सीयम ने उन्हें पत से हटा दिया था तब भी चौरसिया हाई कोट से इस्टे ले आय थे बात 23 सितंबर की है मुखे मत्री सिवरा सिंग चौहान तब रामा कोना में जन सेवा कारिक्रम में पहुँचे थे तब उन्होंने मंच पर ही सीयम चौरसिया को बुलाया था उनसे पूँचा था आयुसमान कार्ट बनाने में देरी क्यो हो रही है कितने हित ग्राहियों को आयुसमान योजना का लाब मिल पाया इसका जवाब CMHO नहीं दे पाए थे इस लापर वाही पर सीयम ने ततकाल उन्हें CMHO के प्रभार से हटा दिया था इसके बाद उन्हें रेडियो लॉजिस्ट के पत पर छिंधवाड़ा जिला अस्पतार में न्यूट किया गया था लेकिन चौरसीया हाइकोर्ट पहुँच गया थे जहां से उन्हें स्टे मिल गया था इसके बाद उन्होंने दोबारा अपना पत सम्भाल लिया था सम्मेलन हुआ था यहां मुख्य मंत्री सिवरा सिंग चौहान भी पहुचे थे CM ने जब CMHO चौरसिया को कारिकरम में देखा तो उनके मौजूद होने का कारण पूछा CM को हाई कोड के इस्टे ओर्डर की जानकारी मिली इसके बाद उन्होंने मंच सही CMHO को सस्पेंट करने का ओर्डर दे दिया चिंदबाडा के बिछुआ में 9 दिसंबर को हित्गरा ही सम्मेलन हुआ था यहां मुख्य मंत्री सिवरा सिंग चौहान भी पहुचे थे CM को हाई कोड के इस्टे ओर्डर की जानकारी मिली इसके बाद उन्होंने मंच सही CMHO को सस्पेंट करने के ओर्डर दे दिये चिंदबाडा जिले के मुख्य चिकित्सा इमस्वास तरिकारी जीशी चौहरा जिद्वारा एक याचका मानी नालय में प्रस्तुत की जई थी जिस में मानी मुख्य मंत्री जी द्वारा पब्之ी रहली के दोरान मंच से उन्हें ने लंबित किया गया था याचका के प्रक्रण यह था कि 22 सितंबर 2022 को जब मानी मुखमंत्री जी द्वारा रामा कोना में एक सभाग अटेंड की गई थी उसमें कुछ लोगों ने सिकायद की कि आईसमान कार्ट नहीं बन रहा है इसको लेकर मंच से ही मानी मुखमंत्री जी द्वारा सिरी चोरशिय जी को पद से पर्ठक करने शेत आदिसित किया गया और उसके पालन में 23 सितंबर को इनको पद से पर्ठक भी कर दीया गया जिसके विरुद जी सी चोरशिया द्वारा पूर में एक याजिका मानी उच्चिन ज़्याले उप्रस्तुत की गई और उस याजका में मानी उच्छने आले द्वारा इनको इस्थगन प्रदान किया गया पोनाह दिनांक नौबारा दोजार बाइस को मानी मुखमंत्री जी का चिंद्वारा जिले में कारकम हुआ जिसमें जन्चेतना अभियान रह ली में मंच से यह उद्गोषना की गई कि इस व्यक्ति को तो पूरु में मैं हटा चुका था यह फिर से यहीं है इसलिए अब मैं इनको निलंबित करता हूँ कि इस मंच के कारकम की वीडियो क्लिप जो थी CD के माध्यम से भी माननी उचे न्याले की समझ प्रस्तुत کی गई और जिसको माननी उचे कारण लेक ना करते हुए बे बज़ाए याचिका करता को निलंबित किया गया है और आज मानिय उच्छनेला की बेंच द्वारा सिरी जी सी चौरसिया के निलंबन आदेश को एवं उनके इस्थान पर जिसको करेंट चार्ज दिया गया था दोनों आदेशों को इस्थगत कर दिया गया है और सिरी चौरसिया पोना मुखिच के समना स्वास्ताजगारी छिनवारा बने रहेंगे